नमस्कार दोस्तों मौजूदा मोधी सरकार जिस अंदाज में कायदे कानुम को ताग पर रखकर पांग्रेस सध्यक्ष श्रीमती सोने गांधी और पूरध्यक्ष श्री राहूल गांधी को निशाने पर ले रही है उससे साफ हो गया है कि उनका मकसद केवल उनकी छवी धोमिल करना नहीं है ED के कंधों पर बंदूब रखकर वो वही हासिल करना चाहते हैं जो गुजरे जमाने में दुनिया के तनाशा होने चाहा था ऐसे नाजब मौके पर INC TV आप सबसे एक खास अपेल करना चाहती है आप सबको ये बताने की जरुवत नहीं है कि हिटलर ने कितनी कुरूरता से अपने विरोधियों का कतलयाम किया था वैचारिक विरोधी, शांती अहिंशा की बात करने वाले बुद्धी जीवी, किसान मजदूर के नेता किसी को उसने नहीं बक्षा था येहूदियों के नरसंगार के लिए तो उसने गैस चेंबर बना रखा था हिटलर के कुरूरता के और गी तमाम वाक्यों से आप रूबरू होंगे लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि हिटलर इंसानियत को कलंकित करने में सफल कैसे हो गया कोई उसकी कुरूरता पर रोक क्यों नहीं लगा सका इस सवाल का जवाब हिटलर के ही देश जर्मनी के कभी फ्रेडरिक गुस्ताव एमिल मार्टिन निमोलर ने दिया है अपनी मुशूर कविता पहले वो आए मैं सुनिये वो क्या कहते है पहले वो आए कमिनिस्टों के लिए मैं खामोश रहा क्योंकि मैं कमिनिस्ट नहीं था फिर वो ट्रेड यूनियन वालों के लिए आए मैं खामोश रहा क्योंकि मैं ट्रेड यूनियन में नहीं था फिर वो यहुदियों के लिए आए मैं खामोश रहा क्योंकि मैं यहुदी नहीं था फिर वो मेरे लिए अब मेरे लिए बोलने के लिए कोई नहीं बचा था मतलब समझ गय हो गया हिटलर की कूरता के उस दौर में ज्यादाता लोग ये सोच कर खामोश बैठे थे कि मुसीबत पडोसी के घर आई है दूसरी जाती और संपरदाय के लोगों पर आई है उन लोगों पर आई है जो उनकी विजाधारा के नहीं है वो लोग मर रहे हैं जो जिरोधी पार्टी के हैं हिटलर के यमदूत उन्हें नहीं बलकि दूसरे लोगों को मार काट रहे हैं उनका घर परिवार सुरक्षित है उनके आशियाने पर कोई आज नहीं है और आएगी भी नहीं लेकिन हिटलर ने उनको उन सब को गलत साबित कर दिया सबसे पहले उसन उनके ट्रेड यूनियन वालों को निशाना बनाया उसका भी किसी ने पुर्जोर विरोध नहीं किया हिटलर का होसला और बढ़ता गया और तब आखिर में उसने द्युतिवे विश्वईध के दौरान यहूदियों का सामोहिक नरसंगहर कर दिया और पता है हिटलर की स्ता पाना शाही और पूर्टा का सबसे बुरा असर किस पर पड़ा था उन जर्मन वासियों पर जो हिटलर को अपने हीरो की तरह पूछते थे जब तक हिटलर जिंदरा ज्यादा तर जर्मन वासियों को यही लगता रहा कि हिटलर उनका सबसे बड़ा खैर क्वाह है लेकिन कीजिए जरा याद कीजिए कि पिछले आठ साल से देश की दशा और दिसा किस तरफ जा रही है देश को एक साजिश के तहट पहले धार्मिक उनमाद में उल्ठाया गया ताकि सरकार के साजिश पर परदा पड़ा रहे उसके बाद विरोधियों को निशाने पर लेने का काम शुरू हुआ ये चीज किसी से छुपी नहीं है इस काम के लिए सबसे ज़्यादा एडी का इस्तेमाल किया गया विपक्ष के सारे बड़े निताओं को एक एक करके निशाने पर लेने का काम शुरू हुआ जो विपक्षी एडी के दबाव में आकर सत्ता के सामने जुप ग लेकिन जो लोग सत्ता की इस निरंकुष्टा के सामने नहीं जुके उनको जेल भेजने के लिए हर कायदे कानून को ताग पर रख दिया गया सुनिया गांधी और राहुल गांधी का मामला सत्ता के इसी साजिश का एक हिस्सा है सत्ता उनको घुटनों के बल बैठाने के लिए बेताब है दूसरी तरफ वो है जो सत्ता को खोली चुनवती दे रहे हैं यह सरकार चाहती है आप बिना सवाल किये तनाशाही की हर बात को स्विकार करें मैं आप सबको विश्वास दिलाता हूँ इनसे डरने की और तनाशाही सहने की जरूरत नहीं है यह डर पोक है आपकी ताकत और एक तासे डरते हैं इसलिए उस पर लगातार हमला कर रहे हैं अ डराने देगे अब यहां सवाल उठता है कि इस नाजुक मौके पर देश का क्या फर्ज है देश के लोगों को क्या करना चाहिए ताकि हमारा भी हैस उस जर्मन वासियों की तरह नहों जो शुरुआती दौर में हिटलर को अपने हीरो के तोर पर देखते थे इस सवाल का कह रहे हैं उसका पुर्जोर जो है विरोध कीजिए जिस साजिश के तहट विरोधी दल के नेताओं को फसाया जा रहा है उसका खुला विरोध कीजिए याद रखे जनता की ताकत से बढ़कर दुनिया में और कोई बड़ी ताकत नहीं होती जब जनता सड़क पर उतर के इ जूरत है और यही आएंसी टीवी की अपील भी है नमस्का